तो मसूरी में सीएम पुष्कर सिंह धामी ने जनता को स्वास्थ्य सुविधाओं की सौगात दी है और सीएम धामी की मुलाकात का समय भी तय हो गया है। बड़ी खबर सामने आ रही है, सोमवार मंगलवार को सांसद मंत्रियों से मुलाकात करेंगे सीएम धामी, बुधवार गुरुवार को विधायक से मुलाकात करेंगे और पूर्व विधायकों से भी मुलाकात करेंगे। जनता मिलन कार्यक्रम के लिए एक फोन नंबर भी जारी किया गया है। बड़ी जानकारी इस वक्त की आपको दे रहे हैं देहरादून से। सीएम पुष्कर सिंह धामी के मुलाकात का समय अब तय हो चुका है। किस तरीके से कौन से दिन किससे मुलाकात करनी है, कौन से मंत्री से, कौन से नेता से मुलाकात होगी, किस तरह से आमजन से भी जुड़ने की वो कोशिश करेंगे। तो बताया जा रहा है कि सोमवार को और मंगलवार को सीएम धामी की मुलाकात सांसदों सांसदों से होगी, सांसदों से वो मुलाकात करेंगे, मंत्रियों से मुलाकात करेंगे। तो वहीं बुधवार और गुरुवार का दिन रखा गया है जब विधायकों से उनकी मुलाकात होगी और पूर्व विधायक भी वहां पर मौजूद रहेंगे। जनता मिलन कार्यक्रम के लिए भी एक फोन नंबर जो है वो जारी किया गया है। प्रदेश की दोबारा सत्ता संभालते ही CM Pushkar Singh Dhami action mode में है। लोगों को सीएम से मुलाकात के लिए अब भटकना नहीं पड़ेगा। दरअसल सीएम ने लोगों की फरियाद सुनने के लिए समय तय कर दिया है। ज्यादा जानकारी देंगे इस पे हमारे संवाददाता सुरेंद्र डसीला।
मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी एक बार दोबारा से प्रदेश की सत्ता की कमान संभाल चुके हैं और सत्ता की कमान संभालते ही ताबड़तोड़ आदेश जारी कर रहे हैं। मुख्यमंत्री ने अब आम जनता से मिलने के लिए रास्ता बहुत सरल बना लिया है। लोगों को अब मुख्यमंत्री के अपॉइंटमेंट के लिए उनके कार्यालय या आवास के चक्कर नहीं काटने होंगे, बल्कि मुख्यमंत्री का टेलीफोन नंबर जारी किया गया है, जिससे कार्यालय में बैठे अधिकारी आम जनता से मिलने का समय तय करेंगे। सोमवार से लेकर रविवार तक के पूरे समय तय किए हैं और इस समय के हिसाब से आम जनता के लिए अलग समय तय किया गया है और इसके अलावा विधायक, मंत्रीगण, सांसद और पार्टी के नेताओं के लिए अलग समय होंगे। इससे आम जनता को ये फ़ायदा होगा कि आम जनता के समय में नेताओं की वजह से उनकी दिक्कतों और समस्याओं को लेकर किसी भी तरह की परेशानी नहीं होगी। इसके साथ ही मुख्यमंत्री ने ये भी कहा है कि जो भी लोग उनसे मिलने के लिए पहुंचे उन्हें किसी भी तरह की औपचारिकता निभाने की ज़रूरत नहीं है, यानी फ्लावर बुके लेकर आने की उन्हें ज़रूरत नहीं है। वो चाहें तो सिर्फ एक फूल या कोई पौधा लेकर आ सकते हैं। इसका एक फ़ायदा ये भी होगा कि मुख्यमंत्री आवास में जो भीड़ लगातार लग रही थी, जिसकी वजह से आम जनता की समस्याओं पर काम नहीं हो रहा था, अब वो बेहतर तरीके से हो पाएगा। मुख्यमंत्री ने इसके लिए अलग-अलग अधिकारियों को भी जिम्मेदारी दी है। वीडियो जर्नलिस्ट सोनी कुमार के साथ सुरेंद्र डसीला, News State, देहरादून।